या तो जोखिम उठाओ और आगे बढ़ो, या तो जोखिम उठाओ और आगे बढ़ो, अथवा रिस्क न लेकर खुद के लिए एक रिस्क बन जाओ। नमस्कार साथियों, मैं अजीत कुमार आपके डिजिटल प्लेटफॉर्म Competition Community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी लोग काफ़ी अच्छे होंगे और इसके पहले के वीडियो को आप सभी ने जरूर से देखा होगा, जिसमें हमने आपको एक बेहद इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट पढ़ाया था, जिससे आपके एसआई मेंस में क्वेश्चन रहेंगे ही रहेंगे। तो आज इस वीडियो सेशन में हम लोग एक और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट की चर्चा करेंगे, जिस पे आधारित कुछ प्रश्नों को भी हम लोग बनाएंगे, ताकि जो भी कॉन्सेप्ट हम लोग सीखेंगे उस पे आधारित जो भी आपके कंफ्यूजन है वो सारे के सारे क्लियर हो जाए और आपका कॉन्सेप्ट जो है उसको रटने की ज़रूरत ना पड़े, बल्कि वो आपके अंतर मन में जाके अंतर्निहित हो जाए। ठीक है, चलिए तो इसी उद्देश्य से हम लोग आज के इस वीडियो सेशन को आगे बढ़ाएंगे। लेकिन आगे बढ़ाने से पहले आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना जो हम आपको यहाँ पे बताते चले कि हम लोगों का CGSI mains और ADEO का जो बैच है वो स्टार्ट हो रहा है थर्टीन ऑफ मार्च 2023 से, जिसकी सुबह की टाइमिंग होगी सात से साढ़े नौ और शाम की जो टाइम होगी वो होगी छः से साढ़े आठ का। ठीक है, ये हमारे चार सेंटर्स पे शुरू हो रहा है, बिलासपुर, रायपुर, दुर्ग और राजनांदगांव में। ठीक है, टेस्ट सीरीज आपका पहले से शुरू हो चुका है। तो चलिए वीडियो सेशन को हम लोग फटाफट आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं आज हम लोग क्या कुछ पढ़ने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो सेशन में हम आपको पढ़ाएंगे डिस्ट्रीब्यूटिव पर आधारित कॉन्सेप्ट। अब ये डिस्ट्रीब्यूटिव होता क्या है, सबसे पहले ये हम लोग यहाँ पे समझने का प्रयास करें। देखिए जो डिस्ट्रीब्यूटिव होता है ये सिर्फ और सिर्फ चार वर्ड होते हैं। कौन कौन से होते हैं भाई? तो पहला होता है ईच, दूसरा होता है एवरी, ईच एवरी और फिर क्या होता है तो फिर होता है आइदर, आइदर और नाइदर, आइदर और नाइदर। ये सिर्फ और सिर्फ चार वर्ड ऐसे हैं जिनको हम लोग कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव। क्या कहते हैं इनको? हम लोग कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव। ठीक है दोस्तों, अब इससे किस किस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं, आइए इन सबको हम लोग यहाँ पे सीखना शुरू करते हैं। अर्थात अब हम लोग इस पर आधारित इसके रूल को सीखना शुरू करते हैं। तो इस पे सबसे पहला जो रूल है वो ये है कि कहीं भी कोई भी डिस्ट्रीब्यूटिव हो, क्या हो, कहीं भी कोई भी डिस्ट्रीब्यूटिव का यूज़ किया गया हो, किसी भी डिस्ट्रीब्यूटिव का यूज़ किया गया हो, अर्थात आपके सामने कोई भी ऐसा वर्ड हो, कोई भी ऐसा वर्ड जिसमें ईच एवरी आइदर नाइदर का प्रयोग किया गया हो। जैसे कहीं पे आपको एवरी वन मिल जाए तो उसको देख के घबराना नहीं है, एवरी वन में एवरी का प्रयोग है या नहीं है। तो देखिए एवरी वन में एवरी अगर है तो वहाँ पे ये रूल अप्लाई होगा। तो कहीं भी ईच हो, एवरी हो, आइदर हो, नाइदर हो, ये यदि प्रेजेंट हो तो ये रूल आपका अप्लाई होगा। किस तरीके से ये रूल अप्लाई होगा, आइए दोस्तों सीखते हैं हम लोग। तो डिस्ट्रीब्यूटिव का कॉन्सेप्ट है कि कहीं भी कोई भी डिस्ट्रीब्यूटिव अर्थात इन चारों में से कोई भी वर्ड कहीं भी उपलब्ध हो तो इसके बाद, अब इसके बाद यहाँ जो भी नाउन या प्रोनाउन आएगा, एन फॉर नाउन और P R O for pronoun, ठीक है, कोई भी नाउन या प्रोनाउन, जो भी नाउन या प्रोनाउन आएगा ये सब का सब कैसा रहेगा, ये सब का सब हमेशा और हमेशा लिखा जाएगा सिंगुलर। कैसा रहेगा, ये रहेगा सिंगुलर। और इसके बाद इस नाउन या प्रोनाउन के बाद यदि यहाँ पे कोई वर्ब आए तो ये वर्ब भी लिखा जाएगा सिंगुलर। कैसा वर्ब लिखा जाएगा, तो इस वर्ब को भी हम लोग रखेंगे सिंगुलर। ठीक है दोस्तों, यानी कि इसको ठीक से समझे हम लोग, ईच एवरी आइदर नाइदर, ये चारों को क्या बोलते हैं हम लोग, इन चारों को हम लोग बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव। क्या बोलेंगे? डिस्ट्रीब्यूटिव बोलेंगे। और इनके बाद कोई भी नाउन या प्रोनाउन आए तो वो रहेगा सिंगुलर, और उस नाउन या प्रोनाउन के बाद कोई भी वर्ब आए तो उस वर्ब को भी हम लोग रखेंगे सिंगुलर। अर्थात हम लोग कुल मिला के यदि यहाँ पे सीखना चाहें, समझना चाहें तो कह सकते हैं कि ईच एवरी आइदर नाइदर, इन चारों में से किसी भी शब्द का प्रयोग यदि कहीं भी हम लोगों को दिखाई पड़े तो उसके बाद आने वाले नाउन हो, प्रोनाउन हो या वर्ब हो, उसके बाद आने वाले नाउन, प्रोनाउन या वर्ब, इन सभी को हम लोग कैसा रखेंगे, सिंगुलर रखेंगे। यानी कि मोटे तौर पर और आसान से शब्दों में यदि कहें तो इन चारों के बाद ईच एवरी आइदर नाइदर, इन चारों के बाद आने वाला सब कुछ कैसा रहेगा, सब कुछ रहेगा सिंगुलर, चाहे वो नाउन हो, प्रोनाउन हो या वर्ब हो, सबका सब कैसा रहेगा, सबका सब रहेगा दोस्तों सिंगुलर। ठीक है, चलिए अब ये एक रूल हो गया। दूसरा रूल सीख लें। दूसरा रूल भी है इसी पे बेस्ड। दूसरा रूल क्या कहता है, आइए इसको सीखते हैं। दूसरा रूल कहता है कि कोई भी डिस्ट्रीब्यूटिव हो, क्या हो, कोई भी डिस्ट्रीब्यूटिव हो, क्या हो, कोई भी डिस्ट्रीब्यूटिव हो, ठीक है, यानी कि ईच एवरी आइदर नाइदर, इन चारों में से कोई भी हो, इसके बाद यदि आपको यहाँ पे प्रीपोजिशन ऑफ का प्रयोग दिखाई दे, फिर से ठीक से समझिएगा, यहाँ पे रूल नंबर वन और रूल नंबर टू में थोड़ा सा अंतर है। थोड़ा सा अंतर क्या है, आइए समझते हैं। कहीं भी कोई भी डिस्ट्रीब्यूटिव हो, डिस्ट्रीब्यूटिव के तुरंत बाद यदि आपको प्रीपोजिशन ऑफ का प्रयोग दिखाई दे, प्रीपोजिशन ऑफ दिखाई दे, तो इस प्रीपोजिशन ऑफ के बाद आने वाला, तुरंत बाद आने वाला ये जो नाउन या प्रोनाउन होगा, ये जो नाउन या प्रोनाउन होगा ये रहेगा प्लूरल। कैसा रहेगा, ये हमेशा और हमेशा लिखा जाएगा प्लूरल। लेकिन वर्ब हमेशा और हमेशा कैसा रहेगा, वर्ब हमेशा और हमेशा लिखा जाएगा सिंगुलर। कैसा लिखा जाएगा, वर्ब हमेशा और हमेशा लिखा जाएगा सिंगुलर। ठीक है दोस्तों, इस बात को ठीक से समझिएगा। आइए अब इन दोनों रूल को आप कैसे याद रखेंगे, इसको याद रखने के लिए कैसे आसान बना के हम लोग याद रख सके, कैसे लंबे समय तक हम लोग इसका यूज कर सके आसान तरीके से, दोनों में क्या डिफरेंस है इसको हम समझाते हैं। देखिए कहीं भी आपको कोई भी डिस्ट्रीब्यूटिव दिखाई दे, अर्थात ईच एवरी आइदर नाइदर, इन चारों में से कोई भी कहीं भी आपको दिखाई दे, तो आप सिंपली चेक कीजिएगा इस डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद प्रीपोजिशन ऑफ है या नहीं है। इस डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद ये वाला प्रीपोजिशन ऑफ प्रेजेंट है अथवा नहीं है। यदि प्रीपोजिशन ऑफ प्रेजेंट है, यदि डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद प्रीपोजिशन ऑफ प्रेजेंट है, तो इसके बाद आने वाला नाउन या प्रोनाउन तो रहेगा प्लूरल। ऑफ प्रेजेंट हो तो नाउन या प्रोनाउन तो रहेगा प्लूरल, नाउन या प्रोनाउन को छोड़ के इसके बाद जो भी आएगा उसके बाद कोई वर्ब आए या जो भी आए सब का सब रहेगा सिंगुलर। ठीक है, दूसरे तरीका से समझिए, दूसरे तरीके से यदि प्रीपोजिशन ऑफ प्रेजेंट है, फिर से रिपीट करते हुए हम दूसरे तरीके की तरफ आगे आपको ले चलेंगे। कहीं भी कोई भी डिस्ट्रीब्यूटिव हो, डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद यदि ऑफ हो तो नाउन या प्रोनाउन रहेगा प्लूरल, लेकिन वर्ब रहेगा सिंगुलर। ठीक है, इस बात को ठीक से समझिएगा। लेकिन यदि किसी भी डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद प्रीपोजिशन ऑफ प्रेजेंट न हो तो सब कुछ सिंगुलर।
बात समझ में आ गई? सब कुछ सिंगुलर, अर्थात नाउन या प्रोनाउन भी सिंगुलर, वर्ब भी सिंगुलर। तीसरे तरीके से हम लोग इसको समझने का प्रयास करें तो हम लोग कह सकते हैं कि कहीं भी ईच, एवरी, आइदर, नाइदर, इन चारों में से कहीं भी कोई भी प्रेजेंट हो, लेकिन इनके साथ वर्ब हमेशा और हमेशा कैसा यूज़ करना है, तो वर्ब को हमेशा हम लोग रखेंगे सिंगुलर। कैसा रखेंगे? वर्ब को हमेशा हम लोग रखेंगे सिंगुलर। बात समझ में आ गई? चलिए अब इन दोनों रूल को समझने के बाद अब इन रूल्स पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन को हम लोग बनाने का प्रयास करते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के पहले प्रश्न से। देखिए आज का पहला जो हमारा क्वेश्चन है क्या है भाई, ईच प्लेयर्स। अब ये देखिए ध्यान से, यहाँ पे ये क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है ईच। ईच क्या हो गया भाई, डिस्ट्रीब्यूटिव। जैसे ही ईच आपको दिखाई दिया, इसके बाद देखिए कोई ऑफ है क्या, नहीं है। तो इसके बाद डिस्ट्रीब्यूटिव के तुरंत बाद ऑफ है क्या, नहीं है। नहीं है तो सब कुछ कैसा रहेगा, सिंगुलर रहेगा। तो ये प्लेयर्स क्या है भाई, प्लेयर्स है नाउन। तो इस नाउन में एस लगा हुआ है, नाउन में यदि एस या एस लगाते हैं तो नाउन कैसा बन जाता है, प्लूरल बन जाता है। तो यहाँ पे ये वाले सेक्शन में एरर हो गई। यहाँ से क्या करना होगा, प्लेयर में जो एस लगा है इस एस को हमें रिमूव करना होगा, ठीक है। तो अभी आपको फिलहाल बताना था कि इस क्वेश्चन में एरर कहाँ पे था, तो प्लेयर वाले सेक्शन में था। प्लेयर वाला वर्ड कहाँ लिखा है, यहाँ पे लिखा है, ऑप्शन नंबर बी में लिखा है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बन गया आपका ऑप्शन नंबर बी। अर्थात इस क्वेश्चन में हम लोगों को बताना था कि गलती कहाँ पे है, सेंटेंस का वो कौन सा पार्ट है जिसको सेंटेंस के इस पार्ट को, इस क्वेश्चन को चार पार्ट में यहाँ पे आपको सॉर्ट करके दिया गया, छांट करके दिया गया और बताना है कि इन चारों में से किस पार्ट में एरर है। तो हम लोगों को सबसे पहले यहाँ पे एरर फाइंड करना था, ठीक है। और ये वाला ढूंढना है कि ये वाला किस ऑप्शन में लिखा हुआ है। तो ये कहाँ पे लिखा हुआ है, ये ऑप्शन नंबर बी में लिखा है। प्लेयर वाला पार्ट कहाँ पे लिखा है, ऑप्शन नंबर बी में लिखा है। इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, यहाँ से चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है यहाँ पे, ईच एंड एवरी। अब यहाँ पे हम लोगों को थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है, सर आपने बताया कि ये ईच क्या है, डिस्ट्रीब्यूटिव है, ये एवरी क्या है, डिस्ट्रीब्यूटिव है, दोनों को जोड़ दिया गया एंड से। तो अब तो इसके बाद आने वाला नाउन, प्रोनाउन और वर्ब सब होना चाहिए था प्लूरल। नहीं, ऐसा कभी भी नहीं करना है बच्चों, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। इसीलिए इस डिस्ट्रीब्यूटिव पर आधारित जितने भी प्रश्न हैं सब हमने अलग-अलग प्रकार के प्रश्न को, जितने भी प्रकार के संभावित तरीके हैं जिसमें आपको फंसाने का प्रयास किया जा सकता है, जिस तरीके से आपको कंफ्यूज करने का प्रयास किया जा सकता है, इन सभी तरीकों को हमने अलग-अलग तरीके से छांट के इस प्रकार के क्वेश्चन को अरेंज करके आज के इस वीडियो को शेड्यूल किया, ठीक है। जरा ध्यान दीजिएगा, ईच एवरी आ गया यहाँ पे, ईच और एवरी को एंड से जोड़ दीजिए, कॉमा से जोड़ दीजिए, कुछ भी कर दीजिए। ईच और एवरी के बाद यदि प्रीपोजिशन ऑफ है, यदि ईच और एवरी के तुरंत बाद प्रीपोजिशन ऑफ है तो उसके बाद आने वाला नाउन या प्रोनाउन तो रहेगा प्लूरल, किंतु वर्ब कैसा लिखेंगे, सिंगुलर। लेकिन यदि किसी भी ईच एंड एवरी के बाद, यानी कि ईच एवरी आइदर नाइदर किसी भी डिस्ट्रीब्यूटिव के तुरंत बाद इसको आपस में एंड से जोड़ दिया गया हो, कॉमा से जोड़ दिया गया हो, और से जोड़ दिया गया हो, कहीं कोई फर्क नहीं पड़ता। इनके तुरंत बाद यदि प्रीपोजिशन ऑफ नहीं लगा हुआ है तो इनके बाद आने वाला सब कुछ कैसा रहेगा, सब कुछ लिखा जाएगा सिंगुलर। कैसा लिखा जाएगा, सिंगुलर लिखा जाएगा। अर्थात इनके बाद आने वाला नाउन या प्रोनाउन भी सिंगुलर और वर्ब भी सिंगुलर। तो आ जाइए चेक करते हैं each and every person. Person कैसा है भाई? पर्सन होता है आपका नाउन, तो नाउन तो सिंगुलर है, ये वाला पार्ट हमारा करेक्ट हो गया। अब चेक करते हैं वर्ब, तो वर्ब कैसा लिखा हुआ है? हैव। हैव क्या होता है भाई? ये होता है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। हैव क्या है? हैव है हमारा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। और किसी भी वर्ब का जो फर्स्ट फॉर्म होता है, किसी भी वर्ब का जो फर्स्ट फॉर्म होता है ये कैसा होता है? किसी भी वर्ब का जो फर्स्ट फॉर्म होता है ये हमेशा और हमेशा होता है प्लूरल। कैसा होता है? प्लूरल होता है। और वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में एस एस लगा देते हैं तो वही बन जाता है वर्ब का पांचवा फॉर्म जिसमें एस एस लगा होता है, ठीक है। तो वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में एस एस लगा देने से वही वर्ब बन जाता है प्लूरल से सिंगुलर। क्या बन जाता है? सिंगुलर बन जाता है, ठीक है। अब हैव का पांचवा फॉर्म क्या होता है भाई? हैव का फिफ्थ फॉर्म क्या होता है? तो हैव का फिफ्थ फॉर्म होता है हैज। तो यहाँ पे हम लोगों को क्या करना होगा, हैव वाले पार्ट में एरर दिखाई दिया, तो यहाँ पे इस क्वेश्चन में हम लोगों को बताना होता है, इस प्रकार के प्रश्न में हम लोगों को ये बताना होता है कि ये जो सेंटेंस आपको दिया गया ईज से लेकर के वर्क तक, ये जो सेंटेंस है इसके किस पार्ट में एरर है। इस सेंटेंस को कुछ पार्ट में ब्रेक करके उस पार्ट का नाम दे दिया गया होता है ए बी सी डी। यदि ए बी सी तीन पार्ट में से किसी भी पार्ट में एरर है तो जिस पार्ट में गलती होगी वही होगा आपका उत्तर, वही होता है आपका आंसर। अथवा यदि ए बी सी तीनों पार्ट में कहीं भी एरर नहीं है तो आपका आंसर होता है नो एरर, अर्थात ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, तो अभी कहाँ पे गलती थी? हैव वाले पार्ट में। हैव कहाँ लिखा था? ऑप्शन नंबर बी में। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा? इस क्वेश्चन का आंसर हमारा बनेगा ऑप्शन नंबर बी। क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर बी बनेगा दोस्तों। ठीक है, बढ़ते हैं आगे, चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है एवरी वन आर। ये देखिए एवरी वन आपको दिखाई दिया, इस एवरी वन को देख के नर्वस नहीं होना है, घबराना नहीं है। एवरी वन में देखिए ये एवरी प्रेजेंट है या नहीं है, तो सर प्रेजेंट है। एवरी प्रेजेंट हो गया यानी कि डिस्ट्रीब्यूटिव प्रेजेंट है। तो इसके बाद आप चेक कीजिए इसके तुरंत बाद ऑफ है क्या? यदि ऑफ है तब तो रूल नंबर टू लगाएंगे, यदि ऑफ नहीं है तो सीधा सब कुछ सिंगुलर अर्थात रूल नंबर वन। तो देखिए इस एवरी वन के तुरंत बाद ऑफ है क्या? नहीं है। नहीं है तो सब कुछ कैसा रहेगा? सब कुछ रहेगा सिंगुलर। तो यहाँ देखिए तुरंत बाद में यहाँ क्या लिखा हुआ है? वर्ब लिखा हुआ है। इस वर्ब को कैसा होना चाहिए? सिंगुलर। और यहाँ पे लिखा क्या आर, आर क्या होता है भाई? तो प्लूरल होता है। तो आर गलत हो गया, आर के स्थान पे हमें करेक्ट करके लिखना होगा इज. तो इस दिए गए क्वेश्चन के किस पार्ट में एरर है? ए वाले पार्ट में एरर है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा? इस क्वेश्चन का आंसर हमारा बनेगा ऑप्शन नंबर ए। क्या बनेगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए बनेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो अगला क्वेश्चन है आपके लिए, यहाँ पे एक और इन्फॉर्मेशन है। क्या इन्फॉर्मेशन है भाई? देखिए फिफ्टींथ ऑफ मार्च, ठीक है, पंद्रह मार्च से बैंक, एसएससी और रेलवे की बैच भी शुरू हो रही है आपके चार शहरों में, बिलासपुर, रायपुर, दुर्ग और राजनांदगांव में। ठीक है, और इसके लिए आप एडमिशन ले सकते हैं। एडमिशन आप लेंगे तो चार दिनों का आपका फ्री डेमो भी है, चार दिनों का आपका डेमो भी है। और ये बैच कब से शुरू हो रहा है? तो पंद्रह मार्च दो हज़ार तेईस से शुरू हो रहा है। इसके अलावा इससे भी अच्छी एक और इन्फॉर्मेशन है आप सभी के लिए। चौदह मार्च को हमारे इन चारों सेंटर्स पे चारों सेंटर कौन कौन से भाई? बिलासपुर, रायपुर, राजनांदगांव और दुर्ग। इन चारों सेंटर्स पे एक फ्री मेगा टेस्ट सीरीज का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें आप सभी बच्चे पार्टिसिपेट जरूर करने चाहिए, ठीक है। आप सभी को जरूर से पार्टिसिपेट करना चाहिए। इसमें देख सकते हैं ढेरों सारे इनाम है, जैसे आपका टैबलेट है और ये बैग एंड बुक्स हैं, ठीक है। फिर इस प्रकार के बैग्स हैं, ऐसे बहुत सारे पुरस्कार हैं जिसको आपको फ्री में लेना है। और इसमें अपीयर होने के लिए, इस मेगा टेस्ट सीरीज में शामिल होने के लिए, पार्टिसिपेट करने के लिए आपको एक भी रुपया खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। इसके लिए आपको क्या करना है, तो Competition Community के वेबसाइट पे चले जाना है। वहाँ पे जाके फोर्टीन्थ मार्च को जो आपका मेगा टेस्ट सीरीज होना है, इसके लिए आपको क्या करना है, तो फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। और रजिस्ट्रेशन करके आप, आप अपने किसी भी सेंटर पे जा सकते हैं, आप अपने नियरेस्ट किसी भी सेंटर पे जा सकते हैं, अर्थात बिलासपुर, रायपुर, राजनांदगांव और दुर्ग, इन चारों में से किसी भी सेंटर पे जाके आप अपीयर हो सकते हैं और ऐसे ढेरों इनाम आप जीत सकते हैं, ठीक है। ये एक मौका होता है अपने आप को जज करने का। यदि हमारी तैयारी ठीक है तो हमने कितना डेवलप किया खुद को, हम कैसा जान पाए हैं किसी भी चीज़ को, या हमारा जो एसआई मेंस का प्रिपरेशन है वो कैसा चल रहा है, इन सभी प्रकार की चीज़ों को जांचने परखने का एक प्रकार का ये सुनहरा अवसर भी होता है प्राइज़ को जीतने के साथ साथ, ठीक है। और आपको एक भी रुपया इसमें खर्च करना नहीं है, तो फ्री ऑफ कॉस्ट चीज़ें मिल रही है, तो इसका ज़रूर से आप सबको लाभ उठाना चाहिए, मौके का भरपूर फायदा उठाना चाहिए, ठीक है। बढ़ते आगे, चलते अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका ये रहा सामने, एवरी चाइल्ड। यहाँ पे फिर से देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है, एवरी। एवरी क्या है भाई? डिस्ट्रीब्यूटिव। क्या है भाई? डिस्ट्रीब्यूटिव है। क्यों? ईच, एवरी, आइदर, नाइदर, ये चारों के चारों क्या होते हैं? डिस्ट्रीब्यूटिव होते हैं। तो देखिए जरा यहाँ पे every child in the class, every के बाद क्या आ गया? चाइल्ड आ गया। डिस्ट्रीब्यूटिव के तुरंत बाद देखिए प्रीपोजिशन है क्या? नहीं है। नहीं है तो सब कुछ कैसा रहेगा? सिंगुलर। तो ये चाइल्ड क्या होता है? चाइल्ड नाउन है। नाउन कैसा है? ये सिंगुलर है। क्यों? क्योंकि चाइल्ड का प्लूरल क्या होता है? चिल्ड्रेन होता है। तो चाइल्ड होता है सिंगुलर और इसका प्लूरल क्या होता है? चिल्ड्रेन होता है। तो ये वाला पार्ट तो हमारा करेक्ट हो गया। अब नाउन या प्रोनाउन वाला पार्ट यदि करेक्ट है तो अब आप इसके आगे बढ़िए और चेक कीजिए कि इसके आगे जो वर्ब दिया गया है वो सिंगुलर है अथवा नहीं है। तो यहाँ पे देखिए ये वर्ब कैसा है, ये वर्ब दिया गया आर जो प्लूरल है, तो इसके जगह हमें सही करके क्या लिखना होगा? इज लिखना होगा, ठीक है। अब आपको एग्जाम में ऐसा लिखना नहीं होता है, आपको सिर्फ ये बताना होता है कि किस पार्ट में गलती है। तो यहाँ पे आपको एरर कहाँ दिखाई दे रहा है? पार्ट नंबर बी में दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन फिर से ये रहा आपके सामने। इस क्वेश्चन को जरा ठीक से पढ़िएगा और इससे हार्ड क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले नहीं हैं, ठीक है। तो आपके डिफिकल्टी लेवल का भी विशेष रूप से ध्यान रखा गया है कि यदि क्वेश्चन इजी लेवल का पूछा गया तो कैसा होगा और ज़्यादा ज़्यादा डिफिकल्ट दे दिया गया तो कैसा होगा, ठीक है। अर्थात जो कॉन्सेप्ट आप यहाँ पे पढ़ लेंगे, जो भी कॉन्सेप्ट और ट्रिक आप यहाँ पे पढ़ेंगे, चाहे वो मैथ का हो या इंग्लिश का हो या किसी और सब्जेक्ट का, जो कुछ भी यहाँ पे आपको पढ़ाया जाएगा, यदि इससे क्वेश्चन रहेंगे और यदि नहीं इससे क्वेश्चन तो रहेंगे ही रहेंगे।
तो इसके बाहर आपके एग्जाम में कुछ भी आने वाला नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ईच ऑफ द, अब यहाँ पे देखिए ये ईच क्या है, डिस्ट्रीब्यूटिव। अब ईच के बाद क्या दिखाई दिया, ऑफ आ गया यहाँ पे, डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद प्रीपोजिशन ऑफ। तो डिस्ट्रीब्यूटिव हो, डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद यदि प्रीपोजिशन ऑफ का प्रयोग किया गया हो तो उस ऑफ के बाद आने वाला नाउन या प्रोनाउन कैसा रखना है, प्लूरल रखना है। तो यहाँ देखिए ये जो लोन लिखा है ये, ये क्या है, नाउन है, ठीक है। तो लोन होगा क्या, लोन है सिंगुलर, तो लोन में क्या करेंगे, एस लगा देंगे, बन जाएगा ये प्लूरल, ठीक है। आगे बढ़िए, ये है मस्ट। मस्ट क्या है भाई, तो मस्ट है आपका मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब, ठीक है। तो मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब को सिंगुलर और प्लूरल से कहीं कोई फर्क नहीं पड़ता, उसका प्रयोग सिंगुलर फॉर्म में भी करते हैं, प्लूरल फॉर्म में भी करते हैं, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ भी करते हैं, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ भी करते हैं, ही के साथ भी मस्ट का प्रयोग करते हैं, दे के साथ भी मस्ट का प्रयोग करते हैं, वी के साथ भी मस्ट का ही प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो वर्ब में यहाँ पे कहीं कोई गलती नहीं है। लोन वाले पार्ट में एरर है, अब आप ढूंढिए इसमें लोन वाला पार्ट कहाँ पे लिखा हुआ है, तो लोन वाला पार्ट लिखा हुआ है ऑप्शन नंबर ए में। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बन जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, चलते कुछ और क्वेश्चन की तरफ। इतने क्वेश्चन आज हम आपको यहाँ पे करा देंगे कि इस कॉन्सेप्ट को सीखने के बाद इस कॉन्सेप्ट पे बेस्ड कहीं भी आपको क्वेश्चन दिखाई पड़े तो आज के बाद आप क्वेश्चन देखते के साथ शूट कर देंगे। क्या करना है, उसको शूट कर देना, जिंदा बचना नहीं चाहिए दोस्तों, ठीक है। हमेशा हमेशा के लिए इसको खत्म कर देना। चलिए बढ़ते हैं आगे, अगले क्वेश्चन में फिर से आते हैं। यहाँ देखिए ईच और यहाँ देखिए एवरी, फिर से दो डिस्ट्रीब्यूटिव आ गया, दोनों को एंड से कनेक्ट कर दिया गया। तो हमने आपको क्या बताया, दो या दो से अधिक डिस्ट्रीब्यूटिव एक साथ आ जाए, आपको नर्वस नहीं होना है, आपको घबराना नहीं है, उसको एंड से कनेक्ट किया जाए और से कनेक्ट किया जाए, कॉमा से कनेक्ट किया जाए, कोई मतलब नहीं है। हमें सिर्फ और सिर्फ चेक करना है कि डिस्ट्रीब्यूटिव है तो डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद ऑफ लिखा है या नहीं है। डिस्ट्रीब्यूटिव है तो डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद ऑफ है क्या, चेक कीजिए। ईच एंड एवरी के बाद ऑफ है क्या, नहीं है। तो यदि डिस्ट्रीब्यूटिव लिखा होता, उसको आपस में किसी वर्ड से, किसी कंजक्शन से या किसी प्रीपोजिशन से कनेक्ट किया गया होता, ठीक है, और यदि उनके बाद यानी डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद प्रीपोजिशन ऑफ होता तो लगाएंगे रूल नंबर टू, और यदि प्रीपोजिशन ऑफ नहीं है तो सीधा लगाएंगे रूल नंबर वन, अर्थात सब कुछ रखेंगे सिंगुलर। तो यहाँ पे प्रीपोजिशन ऑफ हम लोगों को दिखाई नहीं पड़ रहा है। अब हम लोग क्या करेंगे, सब कुछ रखेंगे सिंगुलर। तो ये देखिए पर्सन कैसा है भाई, सिंगुलर है, ठीक है। और ये कैसा रहेगा, तो ये वर्ब है, ये वर्ब कैसा होना चाहिए, सिंगुलर होना चाहिए। तो हैव के स्थान पे क्या करेंगे, हैज का प्रयोग कर देंगे, ठीक है। क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन फिर से ये रहा आपके सामने, ईच ऑफ। फिर से देखिए यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, ईच। ईच यानी कि क्या हो गया, ये हो गया आपका डिस्ट्रीब्यूटिव। क्या हो गया, डिस्ट्रीब्यूटिव हो गया दोस्तों। और देखिए डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है प्रीपोजिशन ऑफ। तो डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद यदि प्रीपोजिशन ऑफ आ जाए, क्या आ जाए, Distributive के बाद यदि प्रीपोजिशन ऑफ आ जाए तो ऑफ के बाद आने वाला जो नाउन या प्रोनाउन होगा उसको हम लोग कैसा रखते हैं, उसको रखते हैं दोस्तों प्लूरल, किंतु वर्ब को रखते हैं सिंगुलर, राइट। चलते हैं आगे। अब देखिए आर स्टूडेंट्स, ये देखिए स्टूडेंट क्या है भाई, नाउन है, तो ये तो रहेगा प्लूरल, ठीक है। अब आगे बढ़िए, ये देखिए पे, पे क्या है भाई, वर्ब है। अब पे क्या है, ये है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो हमने आपको क्या बताया था, वर्ब का जो फर्स्ट फॉर्म होता है ये हमेशा और हमेशा होता है प्लूरल, और वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस लगा दें तो वही बन जाता है सिंगुलर। तो वर्ब कैसा होना चाहिए था, याद कीजिए रूल नंबर टू में हमने आपको क्या पढ़ाया था, हमने आपको पढ़ाया किसी भी डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद यदि ऑफ आ जाए तो ऑफ के बाद आने वाला नाउन या प्रोनाउन रहेगा प्लूरल, किंतु वर्ब रहेगा सिंगुलर। तो वर्ब को सिंगुलर बनाने के लिए क्या करते हैं, इसमें एस लगा देंगे, हमारा सही हो जाएगा। एक और एरर है इसमें, एक और गलती, क्या गलती है भाई, अब जरा ध्यान दीजिएगा। कहीं भी कोई भी आपको डिस्ट्रीब्यूटिव दिखाई दे, क्या दिखाई दे, कहीं भी कोई भी आपको डिस्ट्रीब्यूटिव दिखाई दे, क्या दिखाई दे, डिस्ट्रीब्यूटिव दिखाई दे। यहाँ पे प्रीपोजिशन ऑफ का प्रयोग किया गया हो अथवा नहीं किया गया हो, इससे हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है। ऑफ के साथ हम लोगों ने पढ़ा था कि इसके बाद आने वाला ये जो नाउन या प्रोनाउन होता है, नाउन या प्रोनाउन होता है, ये कैसा रहता है, ये रहता है प्लूरल। लेकिन यदि कहीं भी कोई भी डिस्ट्रीब्यूटिव हो, कहीं भी कोई भी डिस्ट्रीब्यूटिव हो, यही हम आपको बताए थे, ठीक है। इसके बाद यदि ऑफ नहीं है तो सीधा ये जो नाउन या प्रोनाउन आएगा ये कैसा रहेगा, तो ये रहेगा सिंगुलर, यही हमने आपको बताया था, ठीक है, ये बात हमने आपको बताई थी। लेकिन इन दोनों के साथ यहाँ जो वर्ब आता है, ये वर्ब कैसा लिखा जाता है, ये वर्ब लिखा जाता है सिंगुलर। वर्ब कैसा रहता है, वर्ब आता है हमेशा और हमेशा सिंगुलर। और कभी-कभी आप देखेंगे इसके आगे आपको यहाँ पे देयर लिखा हुआ दिखाई दे, ठीक है, तो मुख्य रूप से आपको यहाँ पे देयर लिखा हुआ ही दिखाई पड़ता है। तो देयर के स्थान पे आप किसको प्रेफर करेंगे, पहले नंबर पे आप यूज करेंगे हिज को। किसको यूज करेंगे, हिज को, क्योंकि देयर किस फैमिली का मेंबर है, दे फैमिली का मेंबर है, दे, देयर, देयर्स और देम, ऐसा होता है बच्चों, ठीक है। तो दे कैसा होता है, प्लूरल होता है। तो हमने आपको क्या बताया था, डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद आने वाला सब कुछ कैसा रहेगा, सिंगुलर रहेगा, ठीक है। लेकिन डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद, डिस्ट्रीब्यूटिव के तुरंत बाद यदि प्रीपोजिशन ऑफ का प्रयोग किया गया हो तो ऑफ के बाद आने वाला जो नाउन या प्रोनाउन होगा वो रहेगा प्लूरल, लेकिन उसके बाद आने वाले सब कुछ जैसे ये वर्ब आएंगे और ज़्यादा ज़्यादा ये there word आ सकता है, तो देयर आपको दिखाई पड़ेगा, तो देयर को आप किस में कन्वर्ट कर देंगे, हिज में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। बात समझ में आ गई। तो आप यहाँ पे इसको हिज में कन्वर्ट कर सकते हैं या आप इसको हर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी कभी-कभी एरर पूछा जाता है। अब इस क्वेश्चन में देखिए कहाँ कहाँ पे एरर है। तो सबसे पहला एरर आपसे पूछ लिया गया वर्ब में। दूसरा देखिए आपको यहाँ पे देयर दिखाई दे रहा है, तो देयर को हम किस में कन्वर्ट कर देंगे, देयर के स्थान पे हम लिख देंगे हिज। क्या लिख देंगे, हिज लिख देंगे, ठीक है। आपको हिज या हर दोनों में से आप किसी का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन आपको पहले नंबर पे प्राथमिकता देनी है, प्रायोरिटी आपको देनी है हिज को। किसको, हिज को। तो मोटे तौर पे हम लोग यदि कहना चाहें, समझना चाहें तो हम लोग समझ सकते हैं, कह सकते हैं कि देयर के स्थान पे हमें हिज का प्रयोग करना होगा। कब, जब डिस्ट्रीब्यूटिव आपको दिखाई देगा तब।
कब? जब कोई सेंटेंस डिस्ट्रीब्यूटिव से शुरू हो रहा होगा तब, या डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद यदि कोई नाउन या प्रोनाउन है उसके बाद वर्ब है, वर्ब के बाद यदि कोई भी आपको देर दिखाई पड़े तो उस देर को किसमें कन्वर्ट कर देना है, हिज में कन्वर्ट कर देना। बात समझ में आ गई। चलिए तो अब आ जाइए इस क्वेश्चन में देखें हमारा जो करेक्ट आंसर बनेगा, ये देखिए इस प्रकार से अंडरलाइन करके या इसको गहरे मोटे अक्षरों में लिख करके सेंटेंस इंप्रूवमेंट में पूछा जाता है। अब सेंटेंस इंप्रूवमेंट में आपको करना क्या होता है कि जो अंडरलाइन किया हुआ पार्ट है या जो गहरे मोटे अक्षरों में लिखा गया पार्ट होता है, ठीक है, यदि वो ग्रामेटिकली गलत है, यदि वो ग्रामर के रूप में गलत है, यदि वो ग्रामेटिकली गलत है तो उसको ठीक करने के लिए आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन दिए गए होते हैं। यदि तीनों में से कोई भी ऑप्शन ठीक नहीं है, अर्थात ये जो अंडरलाइन किया हुआ सेंटेंस इंप्रूवमेंट का पार्ट है, ये यदि पहले से करेक्ट है, इसमें कहीं कोई ग्रामर की गलती नहीं है, तो आपका आंसर होता है नो इंप्रूवमेंट। क्या होता है? नो इंप्रूवमेंट, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। यदि इसमें ग्रामर की कोई गलती है तो इसके लिए आपको तीन ऑप्शन यहाँ पे दिखाई पड़ते हैं, तीनों में से जो भी आपको करेक्ट लगे आपको उसको यूज़ करना होता है। तो फिलहाल इस क्वेश्चन में यदि हम लोग बात करें तो हमारा आंसर क्या होना चाहिए, हमारा आंसर होना चाहिए यहाँ पे पेज लिखा होना चाहिए, स्टूडेंट्स होना चाहिए, स्टूडेंट, स्टूडेंट्स के बाद क्या आएगा, पेज आएगा, और पेज के बाद क्या आएगा, हिज आएगा। तो आ जाइए चेक कर लीजिए, स्टूडेंट्स पेज हिज, तो यहाँ पे पे में एस नहीं लगा इसलिए ये गलत है, यहाँ पे देयर लगा इसलिए ये गलत है, ठीक है। स्टूडेंट्स है, यहाँ पे पे में एस लगा है और यहाँ पे देयर है, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ी सी गलती है, यहाँ पे थोड़ी सी गलती है इस क्वेश्चन में, यहाँ पे करेक्शन कर लें। इस क्वेश्चन में क्या करें हम लोग, यहाँ पे थोड़ा सा करेक्शन कर लें, ये प्रिंटिंग एरर है, ठीक है। तो ये प्रिंटिंग एरर है भाई, थोड़ा सा ही इस क्वेश्चन को टाइप करने में गलती हो गई है, तो आप इसको करेक्शन कर लेंगे। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी बनेगा। करेक्ट आंसर क्या होगा, स्टूडेंट्स पेज हिज, क्या बनेगा, स्टूडेंट्स पेज हिज, ठीक है। तो कुल मिला के इस क्वेश्चन का आंसर क्या बना, आंसर बना हमारा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, ईच ऑफ, फिर से यहाँ देखिए क्या दिखाई दे रहा है आपको, ईच, ईच यानी क्या हो गया, ये हो गया हमारा डिस्ट्रीब्यूटिव, क्या हो गया, डिस्ट्रीब्यूटिव। फिर से देखिए डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद क्या दिखाई दे रहा है, प्रीपोजिशन ऑफ का प्रयोग आपको दिखाई दे रहा है। तो डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद प्रीपोजिशन ऑफ आ गया, तो इसके बाद आने वाला नाउन या प्रोनाउन कैसा होगा, इसके बाद आने वाले नाउन या प्रोनाउन को हम लोग रखते हैं प्लूरल, कैसा रखते हैं, प्लूरल। तो ये देखिए जो गर्ल है, गर्ल क्या है भाई, तो ये है नाउन, तो ये गर्ल कैसी है भाई, इस लगा हुआ है, अर्थात ये नाउन हो गया हमारा प्लूरल, तो ये वाला पार्ट तो हमारा करेक्ट हो गया। अब इसके आगे कहाँ कहाँ पे एरर पूछा जा सकता है, तो इसके तुरंत बाद या तो आने वाला वर्ब होगा जिसमें गलती पूछी जा सकती है, या फिर उस वर्ब के आगे कहीं देयर का प्रयोग किया गया होगा। अब ये दो सेक्शन बच रहे हैं हमारे, आइए चेक करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ देखिए वर्ब है, वर्ब में एरर है, तो यहाँ पे देखिए हैव लिखा हुआ है, हैव के जगह हम क्या लिखेंगे, हैव के जगह हम लिखेंगे हैज, ठीक है। तो एरर कहाँ पे, ऑप्शन नंबर बी में है, कहाँ पे, ऑप्शन नंबर बी में। तो ये वाला पार्ट हमारा ग्रामेटिकली गलत है, ठीक है।
आगे देखिए यहाँ पे देयर का प्रयोग नहीं किया गया, यहाँ पे पहले से हर का प्रयोग कर लिया गया। अब हर का प्रयोग क्यों? अब आप में से कुछ बच्चे यहाँ भी कंफ्यूज होंगे, सर हर नहीं होना चाहिए, यहाँ पे हिज होना चाहिए, ठीक है। ऐसा आप में से कुछ बच्चे कंफ्यूज हो सकते हैं, तो हम आपको ठीक करते चले। यहाँ पे देखिए each of the girl, girl क्या है भाई? लड़की। अब चूंकि बात ही की जा रही है लड़की की, तो इसलिए आप यहाँ पे हिज का प्रयोग नहीं करेंगे। यदि चर्चा में स्पष्ट रूप से या जो आपका सेंटेंस हो, दिया गया जो वाक्य हो, उसमें इस बात की स्पष्टता हो, इस बात को क्लैरिटी हो, इस बात की स्पष्टता हो, ये क्लियर हो कि यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटिव का प्रयोग किया गया है किसके लिए, फीमेल के लिए, तो इस कंडीशन में आप यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हर का ही प्रयोग कर सकते हैं। आप यहाँ पे ना तो देयर का प्रयोग कर सकते हैं और ना ही हिज का प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन यदि यहाँ पे इस गर्ल्स के या फीमेल के होने की कहीं कोई क्लैरिटी नहीं होती, स्पष्टता नहीं होती, क्लियर इंडिकेशन नहीं हो, तो आप यहाँ पे देयर का यूज़ नहीं करेंगे और ना ही हर का यूज़ करेंगे। उस कंडीशन में आप यहाँ पे यूज़ करेंगे हिज का। किसका यूज़ करेंगे? हिज का यूज़ करेंगे, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर बना हमारा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट अगले कुछ और क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। ईच ऑफ दिस, फिर से देखिए ईच यानी क्या हो गया, डिस्ट्रीब्यूटिव। क्या हो गया, डिस्ट्रीब्यूटिव हो गया। डिस्ट्रीब्यूटिव का के बाद देखिए फिर से क्या आ गया, ऑफ आ गया। तो डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद ऑफ आया, ऑफ के बाद आने वाला नाउन या प्रोनाउन रहेगा प्लूरल, लेकिन उस नाउन या प्रोनाउन के बाद आने वाले वर्ब और बाकी सभी चीजें कैसी रहेगी, सिंगुलर। तो चलिए चेक करते हैं। दीज बॉयज, तो ये तो हो गया प्लूरल, ये वाला पार्ट हमारा करेक्ट हो गया। अब ये देखिए ये क्या लिखा है, प्ले। अब प्ले क्या है भाई, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म कैसा होता है, ये होता है प्लूरल। जबकि इसको कैसा होना चाहिए बच्चों, तो इसको होना चाहिए सिंगुलर। तो क्या करते हैं, वर्ब को सिंगुलर बनाने के लिए क्या करते हैं, वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में हम लोग एस या ई एस को ऐड करते हैं। तो क्या करेंगे, यहाँ पे प्ले में लगा देंगे एस, तो ये सेंटेंस हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो फिलहाल किस पार्ट में गलती है, तो गलती थी हमारी ऑप्शन नंबर बी में। तो इस क्वेश्चन का आंसर बना हमारा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है हमारा। अगला क्वेश्चन ये रहा फिर से आपके सामने, ईच ऑफ द रोड्स. फिर से देखिए ये आपको ईच यानी कि डिस्ट्रीब्यूटिव दिखाई दे रहा है। डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद देखिए ये क्या आ गया, तो ये आ गया ऑफ, ठीक है। तो ऑफ के बाद आने वाला नाउन या प्रोनाउन कैसा रहना चाहिए, प्लूरल। तो ये रोड क्या है, नाउन है, तो ये कैसा लिखा है, प्लूरल, तो ये वाला पार्ट करेक्ट हो गया। अब इसके बाद आने वाला वर्ब कैसा होना चाहिए, सिंगुलर होना चाहिए। तो वर्ब क्या लिखा है, लीड। अब लीड क्या है भाई, ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। क्या करेंगे, इसमें एस या एस लगा देंगे। तो लीड में क्या करेंगे भाई, तो एस लगा देंगे, ये सही हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अभी फिलहाल गलती कहाँ पे थी, ऑप्शन नंबर बी में। तो इस क्वेश्चन का भी आंसर हमारा क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी बनेगा, ठीक है। चलते हैं एक और क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे देखिए अभी तक हम लोग जो क्वेश्चन बना रहे थे उन सभी क्वेश्चन में हम लोगों को दिखाई दे रहा था ईच या एवरी या ईच एंड एवरी ऐसा लिखा हुआ। आइदर या नाइदर हम लोगों को अभी तक दिखा नहीं। तो आइए ये रहा नाइदर पे बेस्ड क्वेश्चन। तो इस तरीके से आइदर या नाइदर का प्रयोग भी आपको दिखाई पड़ सकता है। आइदर का मतलब क्या होता है, दोनों में से कोई एक।
ठीक है, नाइदर का मतलब क्या होता है, दोनों में से कोई नहीं, न तो मुन्नी न तो शीला, तो यूज करेंगे नाइदर, या तो मुन्नी या तो शीला, तो यूज करेंगे आइदर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये आपको दिखाई दिया नाइदर। ठीक है, नाइदर यानी क्या हो गया, डिस्ट्रीब्यूटिव। डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद क्या आ गया, ऑफ। ठीक है दोस्तों, ठीक से समझिएगा, यहाँ पे ये नाइदर भी क्या है, डिस्ट्रीब्यूटिव। क्यों? क्योंकि ईच, एवरी, आइदर, नाइदर, ये चारों के चारों वर्ड क्या होते हैं, इन चारों वर्ड को हम लोग कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव। तो यहाँ पे आपको दिखाई दिया डिस्ट्रीब्यूटिव, डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद आ गया ऑफ। अब इस ऑफ के बाद जो भी नाउन या प्रोनाउन आएगा वो होना चाहिए प्लूरल। तो यहाँ पे देखिए चिल्ड्रेन, चिल्ड्रेन क्या होता है भाई, प्लूरल होता है। इसका सिंगुलर क्या होता है, चाइल्ड, चाइल्ड होता है सिंगुलर, चिल्ड्रेन होता है प्लूरल। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब वर्ब कैसा होना चाहिए, वर्ब होना चाहिए सिंगुलर। तो वर्ब ये क्या है भाई, ये सेकंड फॉर्म है। सेड क्या है, सेकंड फॉर्म, यानी ये चला गया पास्ट में। और जो वर्ब का सेकंड फॉर्म होता है इसको सिंगुलर और प्लूरल से कोई मतलब नहीं होता है। इसका प्रयोग सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ भी करते हैं, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ भी करते हैं। ही के साथ भी लिखते हैं सेड, दे के साथ भी लिखते हैं सेड, you के साथ भी सेड, we के साथ भी सेड। ठीक है, तो अब वर्ब में यहाँ पे कोई गलती नहीं हो पाएगी। वर्ब में गलती कब होती है, जब वर्ब अपने फर्स्ट फॉर्म में हो या वर्ब अपने फिफ्थ फॉर्म में हो, तभी और तभी केवल गलतियां संभव है वर्ब के रूप में। अदरवाइज इन दोनों फॉर्म को छोड़ के और किसी भी फॉर्मेट में यदि वर्ब लिखा गया हो तो उसमें गलतियां संभव नहीं है। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है, देयर। अब जरा ध्यान दीजिएगा, अब आप में से बहुत सारे बच्चों के मन में फिर से एक डाउट आएगा, सर यहाँ पे हिज का यूज़ करें या हर का यूज़ करें। बच्चों जरा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे ई neither of the two children, मतलब ये जो दो बच्चे इन दोनों में से कोई भी नहीं। अब बच्चों से चिल्ड्रन वर्ड से क्या आपको पता लग रहा है कि ये जो चिल्ड्रन है ये मेल चाइल्ड हैं या फीमेल चाइल्ड हैं, ये जो चिल्ड्रन हैं ये पुरुष हैं या महिला हैं, उनका जेंडर पता चला क्या? नहीं पता चला। नहीं पता चला तो हम लोग क्या यूज़ करेंगे, हम लोग फिर से यूज़ करेंगे हिज का। तो देयर के स्थान पे हमें क्या यूज़ करना होगा, इस देयर के स्थान पे हम लोगों को यूज़ करना होगा हिज का। किसका यूज़ करना होगा, हिज का यूज़ करना होगा। तो एरर कहाँ पे है, इस क्वेश्चन में भी एरर है हमारा ऑप्शन नंबर बी में। क्यों? क्योंकि ये देयर कहाँ लिखा गया है, ये जो देयर लिखा गया है ये ऑप्शन नंबर बी में ही लिखा गया, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का भी आंसर बना हमारा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन फिर से ये देखिए, थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल इसका भी बढ़ा के दिया गया आप सभी के लिए। यहाँ पे फिर से देखिए, each of the loan must be approved by the branch manager. यहाँ पे देखिए ईच ऑफ द लोन यानी कि प्रत्येक लोन। अब देखिए यहाँ पे फिर से आप सभी बच्चों को कंफ्यूजन होगा। क्या कंफ्यूजन होगा सर, यदि ईच का हिंदी मीनिंग हम देखते हैं डिक्शनरी में तो ईच का मीनिंग मिलता है प्रत्येक, और एवरी का यदि हिंदी मीनिंग हम ढूंढते हैं सर तो इसका मीनिंग भी मिलता है प्रत्येक। यानी कि इन दोनों का मीनिंग हमें हिंदी डिक्शनरी में, यानी कि इंग्लिश टू हिंदी डिक्शनरी हम लोग यूज़ करते हैं तो वहाँ पे हमें जो इसका हिंदी मीनिंग दिखाई पड़ता है वो दिखाई पड़ता है प्रत्येक। तो फिर दोनों में क्या डिफरेंस है सर, अब हम आपको यहाँ पे बताते चले। जैसे हम सभी का जो शरीर है, इस शरीर में बहुत छोटे छोटे से अंग हैं, जैसे आँख है, कान है, नाक है, लीवर है, किडनी है वगैरह वगैरह, ठीक है।
प्रत्येक अंग यदि किसी भी व्यक्ति का, किसी भी व्यक्ति के शरीर का प्रत्येक अंग यदि ठीक तरीके से काम कर रहा हो तो वो व्यक्ति स्वस्थ है, ठीक है। तो यदि प्रत्येक अंग को अलग अलग करके बताया जाए कि लीवर इनका ठीक है, किडनी इनका ठीक है, हार्ट इनका ठीक है, ठीक है, इस तरीके से यदि बताया जाए तो इस कंडीशन में हम लोग यूज़ करेंगे ईच का। किसका यूज़ करेंगे? इस कंडीशन को बताने के लिए हम लोग यूज़ करेंगे ईच का। लेकिन यदि पार्ट्स ऑफ बॉडी का नाम नहीं लिया जाए, यदि पार्ट्स ऑफ बॉडी का नाम नहीं लिया जाए, सिंपली सिंपल तौर पे एक ही लाइन में सबको संबोधित कर दिया जाए, बता दिया जाए कि यदि आपके या किसी भी व्यक्ति के शरीर का प्रत्येक अंग ठीक तरीके से काम कर रहा हो तो वो व्यक्ति पूर्णतः स्वस्थ है, और यदि किसी भी व्यक्ति के एक भी अंग यदि ठीक तरीके से काम नहीं कर रहे हो तो वो व्यक्ति पूर्णतः स्वस्थ नहीं है। यदि ऐसा हमें बताया जाए, यानी कि प्रत्येक शब्द का प्रयोग हमें करना हो ओवरऑल के सेंस में, कुल मिला के इस तरीके के सेंस में यूज़ करना हो तो हम यूज़ करेंगे एवरी का। किसका यूज़ करेंगे? एवरी का। अब जरा ध्यान दीजिए, किसी भी बैंक से कोई भी लोन पास होना हो, किसी भी बैंक से कोई भी लोन पास होना हो, तो चाहे जितने भी लोन पास होने हो, कोई भी छोटे से छोटे अमाउंट का हो या बड़े से बड़े अमाउंट का हो, कोई भी लोन पास होगा तो उसको अप्रूव कौन करेगा? उस उस बैंक का जो ब्रांच मैनेजर होगा वही अप्रूव करता है। कौन अप्रूव करता है? ब्रांच मैनेजर ही अप्रूव करता है। तो यहाँ पे ईच ऑफ की यूज़ हम लोग नहीं कर सकते। तो ईच ऑफ के स्थान पे हमें क्या यूज़ करना होगा? ईच ऑफ के स्थान पे हम लोगों को यूज़ करना होगा एवरी का, ठीक है। क्योंकि एक एक लोन नहीं बताया जा रहा है कि भाई प्रधानमंत्री आवास योजना वाला लोन और वो मुख्यमंत्री वाला लोन, ठीक है, इस तरीके से अलग अलग लोन को डिवाइड करके यहाँ पे नहीं बताया गया है। तो नहीं बताया गया यानी कि कुल मिला के सभी लोन को एक साथ संबोधित कर दिया गया। तो ऐसे सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग किसका यूज़ करेंगे? एवरी का यूज़ करेंगे। अब आ जाइए चेक कर ले यहाँ पे क्या होना चाहिए। तो यहाँ पे ये अंडरलाइन किया हुआ पार्ट है, ठीक है, यहाँ पे इंप्रूवमेंट का पार्ट है ईच ऑफ वाला, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या यूज़ करेंगे? ईच ऑफ की जगह हम लोग यूज़ करेंगे एवरी लोन। क्या यूज़ करेंगे? ईच ऑफ की जगह हम लोग क्या यूज़ करेंगे? एवरी का यूज़ करेंगे। ईच ऑफ द लोन, ये पूरा यहाँ से यहाँ तक अंडरलाइन किया हुआ पार्ट है, ये पूरा का पूरा आपका इंप्रूवमेंट का पार्ट है। इसके जगह हम क्या यूज़ करेंगे? ईच ऑफ द लोन की जगह हम यूज़ करेंगे एवरी लोन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन यहाँ पे है आप सभी के लिए। यहाँ पे देखिए फिर से आपको क्या दिखाई दे रहा है? नाइदर। नाइदर यानी क्या हो गया? डिस्ट्रीब्यूटिव हो गया, ठीक है। अब ये देखिए डिस्ट्रीब्यूटिव, डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद, बाद आ गया फिर से आपका ऑफ, क्या आ गया? ऑफ आ गया। ऑफ के बाद ये देखिए टू और ये देखिए कैंडिडेट्स। तो किसी भी डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद यदि प्रीपोजिशन ऑफ आपको दिखाई दे तो प्रीपोजिशन ऑफ के बाद जो भी नाउन या प्रोनाउन आता है उसे हम लोग कैसा रखते हैं? तो उसको हम लोग रखते हैं प्लूरल। लेकिन उसके बाद आने वाला सब कुछ कैसा रखेंगे? सब कुछ रखेंगे सिंगुलर। तो ये देखिए ये तो प्लूरल है, सही है। अब यहाँ पे हैव के स्थान पे क्या होगा? हैव के स्थान पे हमें लिखना होगा हैज़। क्या लिखना होगा? हैज़ लिखना होगा। और यहाँ पे देखिए देयर का यूज़ नहीं किया गया, यहाँ पे पहले से हिज का यूज़ किया गया है, तो ये वाला पार्ट भी हमारा करेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे गलती कहाँ पे थी? पार्ट नंबर बी में गलती थी। तो ये ऑप्शन नंबर बी हो गया हमारा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। क्या हो गया? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी।
और फिर से ये रहा आपके लिए एक और थोड़ा सा डिफिकल्ट टाइप का क्वेश्चन। इसमें भी आपको क्वेश्चन की लंबाई चौड़ाई देख के बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। क्या करना है, कॉन्सेप्ट वही रखना है, डिस्ट्रीब्यूटिव है, डिस्ट्रीब्यूटिव के तुरंत बाद यदि ऑफ है तो उसके बाद आने वाला नाउन या प्रोनाउन रहेगा प्लूरल, बाकी सभी चीज़ें सिंगुलर। लेकिन यदि डिस्ट्रीब्यूटिव है, डिस्ट्रीब्यूटिव के तुरंत बाद प्रीपोजिशन ऑफ का प्रयोग नहीं किया गया है तो सभी की सभी चीज़ें सिंगुलर, राइट। चलते हैं इस क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे देखिए आपको इफ दे दिया गया ताकि आप थोड़ा सा देख के नर्वस हो जाइए। क्यों? क्योंकि सर इसके पहले जितने क्वेश्चन हम लोग बना रहे थे ना, सब में डिस्ट्रीब्यूटिव का प्रयोग सेंटेंस में सबसे पहले किया गया था, अर्थात डिस्ट्रीब्यूटिव से ही सेंटेंस हमारा शुरू हो रहा था। यहाँ पे तो इफ आ गया, क्या करें सर, ठीक है। तो आपको इफ को देख के घबराने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे सिंपली आप देखिए आपको क्या दिखाई दिया, नाइदर। नाइदर क्या है भाई, डिस्ट्रीब्यूटिव। तो डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद देखिए ये ऑफ आ गया, ठीक है, ऑफ यानी प्रीपोजिशन ऑफ आ गया। अब इसके बाद देखिए नाउन या प्रोनाउन, तो ये देखिए आपका रहा प्रोनाउन। तो ये देम क्या है भाई, दे का ऑब्जेक्टिव केस है, तो ये तो सही है सर, ये दे फैमिली का है, अर्थात ये प्लूरल है। तो यहाँ पे ये जो प्रोनाउन आया था ये प्रोनाउन हो गया प्लूरल। तो डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद ऑफ, ऑफ के बाद आने वाला नाउन या प्रोनाउन होना चाहिए प्लूरल, यहाँ पे दिया हुआ है प्लूरल। अब इसके बाद जो भी आएगा सब रहेगा सिंगुलर। तो यहाँ चेक कीजिए वर्ब, वर्ब कैसा होना चाहिए, सिंगुलर, तो ये तो लिखा है प्लूरल, तो ये वाला पार्ट गलत हो गया। तो अब इस पार्ट को आप चेक कीजिए, ठीक है। और ये भी क्या है भाई, तो ये भी जो अंडरलाइन किया हुआ पार्ट है ये भी आपका सेंटेंस इंप्रूवमेंट का पार्ट, ये भी क्या है आपका सेंटेंस इंप्रूवमेंट का पार्ट है। तो यहाँ पे आर के स्थान पे आपको क्या लिखना होगा, इज लिखना होगा। तो यहाँ पे देखिए इज वाला ऑप्शन कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर सी में। कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर सी में। तो इस क्वेश्चन का आंसर भी क्या बनेगा, इस क्वेश्चन का आंसर भी आपका बनेगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो गया आपका ऑप्शन नंबर सी। अब चलते चलते आज के इस वीडियो को खत्म करते करते फिर से आपको एक बार बताते चले कि आपका CGSI, ठीक है, CGSI mains और ADO का बैच कब से शुरू हो रहा है, थर्टीन ऑफ मार्च से शुरू हो रहा है। कहाँ कहाँ शुरू हो रहा है, हमारे चारों ब्रांचेज पे, बिलासपुर, रायपुर, दुर्ग और राजनांदगांव में, ठीक है। और इसके दो टाइमिंग है, पहली टाइमिंग है सुबह के छः बजे से, पहली टाइमिंग है सुबह सात से साढ़े नौ और दूसरी टाइमिंग है छः बजे से साढ़े आठ बजे, ठीक है। तो इसके साथ ही साथ जो फोर्टीन ऑफ मार्च को आपका मेगा टेस्ट सीरीज हो रहा है उसमें पार्टिसिपेट करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं इसके बाद हम लोग अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।